इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Naturebasics Conception Men tablet Naturebasics Conception Men zinc सहित विशिष्ट पोषक तत्वों वाला एक व्यापक फॉर्मूला है जो पुरुषों के प्रजनन स्वास्थ्य को बनाए रखने में योगदान देता है। जिंक और विटामिन सी कोशिकाओं को ऑक्सीडेटिव तनाव से बचाते हैं और उनकी प्रतिरक्षा प्रणाली के कार्य को नियमित करते हैं। विटामिन बी छह हार्मोनल गतिविधि नियमन में योगदान देता है। रक्त में सामान्य डीएचटी स्तर के रखरखाव के लिए जिंक की आवश्यकता होती है और सामान्य शुक्राणुजनन के लिए सेलेनियम योगदान की आवश्यकता होती है। फोलिक एसिड, आयरन, मैग्नीशियम और विटामिन बी बारह कोशिका विभाजन में भूमिका निभाते हैं। फोलिक एसिड, विटामिन बी छह और राइबोफ्लेविन यानी कि विटामिन बी दो लाल रक्त कोशिकाओं के सामान्य निर्माण में योगदान करते हैं। विटामिन बी छह और बी बारह तंत्रिका तंत्र के सामान्य कामकाज में मदद करते हैं। विटामिन बी छह और बी बारह और तांबा, लोहा और जस्ता नियमित ऊर्जा रिलीज में योगदान करते हैं। सूत्र में अन्य आवश्यक पोषक तत्व शामिल हैं। पेरुविन मैका अर्क, को क्यू टेन, लाइकोपीन, साइबेरियाई जिनसेंग अर्क और पाइन छाल अर्क। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, जिनसेंग को सभी जड़ी बूटियों का राजा कहा जाता है क्योंकि यह पुरुषों के बीच यौन स्वास्थ्य में सुधार कर सकता है। दो, पेरुविन मैका अर्क पुरुषों के प्रजनन स्वास्थ्य को बढ़ा सकता है। तीन, लाइकोपीन अनुपूरण लिपिड पेरोक्सीडेशन और डीएनए क्षति से निपटने में मदद कर सकता है और समग्र प्रतिरक्षा में सुधार कर सकता है। चार, पाइन छाल का अर्क ओपीसी से समृद्ध है, एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट जो रक्त परिसंचरण में सुधार करने में सक्षम है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।